आज का चेप्टर है सेल कॉम्पलेक्स नंबर और हमारा ये कॉम्पलेक्स नंबर का ये नाइन्थ वीडियो है नाइन्थ पार्ट है और उस नाइन्थ पार्ट पे हमने लिया है क्वेस्टन केविन सेकेंड इसके पहले जो था वो पार्ट एट था वो था क्वेस्टन केविन फर्स्ट और उस Question Kevin में हम ले जा था NCRT Book Class 11 के कुछ Selected Questions और Example बहुत ही Selected था और ये आज रहा है Question Kevin 2 इसमें हम ले रहा है कुछ Extra Question जो हमें ऐसा लगता है कि आपको जानना चाहिए और अच्छे Questions है तो कुछ अच्छे Questions, Question Kevin 2, Question Kevin 3 और हम जाएंगे Question Kevin 4 तक उसके बार फिर हम दूसा चेप्टर लेंगे लेकिन ये है आज का Question Kevin 2 और ये Question यहाँ पर बहुत ही Selected Question यहाँ पर लिखा है इसको कर यहां से स्टार्ट कर रहे हैं लेकिन एक बार फिर हम आप सबको रिवाइंड कर दे रहे हैं कि किसी भी Question को समझना है किसी भी Question के Step या Concept समझना है तो उसके लिए जो Concept है चेप्टर का वो रिवाइज करना बहुत ज़रूरी है और वो Concept है Part 1 से लेके Part 7 तक पार्ट 1 से पार्ट 7 तक जो वीडियो है वो Concept बेस है तो अगर आपने Concept रिवाइज नहीं किया है तो नीचे Description में उसके Link गिवेन है वहां से पहले आप Concept रिवाइज करिए अग्वाइज फिर Question पर आईए तो आपको Steps और Concept बहुत ज़र्दा समझना है अच्छे Questions के लिए तो उसको आप ज़रूर रिवाइज करिए अगर आपने ना रिवाइज किया हो तो Description में नीचे Link है अब आप Question देखे प्रूब दैट ये Question पहले से लिखा है बहुत अच्छा Question है प्रूब दैट 1 प्लस Cos Theta प्लस I Sin Theta अपन 1 प्लस Cos Theta माइन Sin Theta पावर N is equal to Cos N Theta प्लस I Sin N ये एक Question है एक पहले से Feedback है कि अगर Question में Sin Cos है और पावर N लगा है Sin Cos है और पावर N लगा है तो आप ये 100% जानिए कि वो Question दिवाइवर Theorem पे बेस है पावर भी है और Sin Cos भी है तो इसमें दिवाइवर Theorem ही अप्लाई करना है अब आप LHS अल करिए LHS is equal to Class 11 में एक Formula है 1 प्लस Cos Theta is equal to 2 Cos square Theta by 2 ये Trignometry का Formula है Class 11 के अब Trignometry का Question है तो Class 11 के Formula कभी न कभी बीच बीच में आते रहेंगे तो आते रहेंगे अगर आपको याद है तो बहुत अच्छी बात है और अगर नहीं भी आ रहें तो वो Formula हम Side में यहाँ पर revise करते रहेंगे 1 प्लस Cos Theta होता है 2 Cos square Theta by 2 और 1 माइनस Cos Theta होता है 2 sin square Theta by 2 यह Trignometry का Formula है from Class 11 तो अब यहाँ पर 1 माइनस Cos Theta नहीं है यहाँ पर है 1 प्लस Cos Theta तो इस 1 प्लस Cos Theta के प्लेश पर आप रहेंगे 2 Cos square Theta by 2 प्लस I अब sin Theta के प्लेश पर भी Formula है sin Theta is equal to 2 sin Theta by 2 into Cos Theta by 2 यह सब Formula आप Trignometry से रिवाइज करते हैं Actually यह Formula sin Theta is equal to 2 sin Theta by 2 into Cos Theta by 2 यह Formula नहीं है Formula आपका है sin 2 Theta is equal to 2 sin Theta into Cos Theta लेकिन जब angle half होता है तो यह Formula बनता है अब यहाँ पर है Trignometry के बहुत deep में नहीं जा रहे हैं आप इसका यूज़ करना है sin Theta equal to 2 sin Theta by 2 और Cos Theta by 2 sin Theta by 2 into Cos Theta by 2 divided by same thing minus में 2 Cos square Theta by 2 minus i into 2 sin Theta by 2 into Cos Theta by 2 and whole power n whole power n is equal to next line next line है यहाँ पर इन दोनों में 2 Cos Theta by 2 common so 2 Cos Theta by 2 common bracket में आया Cos Theta by 2 और plus i sin Theta by 2 divided by यहाँ भी वही चीज़ कमन है 2 Cos Theta by 2 और bracket में bracket में Cos Theta by 2 minus i sin Theta by 2 यह bracket है इसको ऐसे लिख सकते हैं Cos Theta by 2 plus i sin Theta by 2 whole power n divided by divided by Cos Theta by 2 minus i sin Theta by 2 whole power n यह जो whole power था सब का साथ उसको power उस power को आमने अलग अलग कर लिया अब यह Cos Theta by 2 और इस बन नाव नेक्स लाइन नेक्स लाइन यह फर्स यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर करने हैं is equal to is equal to is equal to इसको लिख सकते हैं इसको लिख सकते हैं यहाँ लिखते हैं is equal to Cos Theta by 2 plus i sin Theta by 2 whole power n whole power n into अब यह जो power n और जो उपर जाएगा तो हो जाएगा power minus n into Cos Theta by 2 minus i sin Theta by 2 whole power n whole power minus n is equal to Cos Theta by 2 plus i sin Theta by 2 whole power n यहाँ पर एक बहुत important trick ले रहे हैं multiplied by बहुत important trick हम इसको लिख सकते हैं Cos minus Theta by 2 trigonometry का rule Cos और सिक यह दो trigonometry ratios ऐसे होते हैं कि अगर angle negative हो या positive हो दोना को कोई मत्तब नहीं है Cos और सिक क्यों Cos और सिक में अगर angle negative है तो चाहे negative हो और चाहे positive हो उन दोनों की value सेम होती है formula होता है Cos minus Theta is equal to Cos Theta सो Cos में minus plus का कोई फरक नहीं है यहाँ पर देखे अगर हम इसमें यहाँ minus कर रहे हैं तो यह plus हो जाएगा इसको लिख सकते है plus I sin minus Theta by 2 और whole power minus N यह एक बहुत important line था questions का minus इसको कोई फरक नहीं परता है अगर हमें इससे minus करना है तो यह minus अंदर गया और यह हो गया plus now see this bracket Cos Theta by 2 plus I sin Theta by 2 whole power N into important line important line यह है कि demired theorem में क्या है demired theorem अगर आपने नहीं revise किया तो इसे revise कर लिएज़े किसी पार्ट में हमारे है concept में demired theorem में क्या होता है कि यहाँ पे जो power होता है वो angle के साथ आ जाता है तो यहाँ का power अगर angle के साथ आता है तो angle का कोई power angle का कोई number power में भी जा सकता है मतलब power अगर angle के साथ आ सकता है तो angle का कोई part power में भी जा सकता है इसका मतलब जो यह minus यह minus और यह minus power में जाएगा और यह minus और यह minus power में जाएगा तो यह plus n हो जाएगा अब आप लिख सकते हैं इसको cos theta by 2 और plus i sin theta by 2 और whole power n यह जो minus n था वो plus n हो गया क्यों कि जो यह minus इसका minus और इसका minus यह power में गया और minus minus फिलुस हो गया यह demirate theorem का reverse है reverse आपदा demirate theorem अब क्या है यह दोनों bracket same है तो इसको लेख सकते हैं cos theta by 2 plus i sin theta by 2 whole power 2n n plus n multiplication ने power add होता है तो whole power 2n is equal to again apply the demirate theorem यह 2n इस theta के साथ आ सकता है जो power है वो angle में आता है तो इसको लेख सकते हैं cos 2n theta by 2 plus i sin 2n theta by 2 जो यह 2n है यहां गया 2 to cancel value है 2 or 2 cancel यह 2 or 2 cancel यह 2 or 2 cancel अब आपके पास से cos n theta और plus i sin n theta और यह is equal to हो गया rhs यह equal to rhs यह demirate theorem का एक बहुत अच्छा सा question कुछ खास नहीं था question में एक यह दो question दो एक दो step इसे बहुत important थे तो यह question बहुत अच्छा था डिवार एक टरेम पर base अब कोई दूसरा question लेते हैं तो वह first question था by जब यहां पर एक वी से एक mistake विखा था यहां पर question number 2 लिखा था actually वह question number 1 था आज का तो अब हम question number 2 ले रहे हैं इसके पहले भी 2 लिखा था बट correct it by 1 वह first question था अब हम second question हमने लिख रखा है बहुत अच्छा question आपको देने जा रहे है question है if if x plus 1 upon x is equal to 2 cos theta और y plus 1 upon y is equal to 2 cos phi prove that x upon y और plus y upon x is equal to 2 cos theta minus phi यह question है बहुत अच्छा question है अब इस question के तीन पार्ट है जिसमें एक पार्ट यह प्रूब करना है सो पार्ट यहाँ पर है अभी second part और third part भी आपको देंगे लेकिन इस equation के तीन पार्ट है जिसमें एक पार्ट हम आपको प्रूब करना जा रहे है इसके बाद फिर second part और फिर third part का हिंट देंगे तो अब इसको देखिए यह भी बहुत अच्छा question है complex number का यहाँ पर कहीं आई आई आपको नहीं दिख रहा है लेकिन फिर भी equation complex number का है बहुत ही selected question complex number का ना उसी see solution दिखी इसका solution है given आपके पास है x plus 1 upon x is equal to 2 cos theta x plus 1 upon x is equal to 2 cos theta यह x आपको कतम करना है तो पूरे equation को x से multiply कर दीजिए quadratic equation बन जाएगा यह है x square plus 1 is equal to 2x cos theta इसको लिख सकते हैं x square minus 2x cos theta और plus 1 is equal to 0 यह एक quadratic equation है x का और यहां से आपको x की value find करनी है x is equal to अब इसका factor possible नहीं है तो class 10 का quadratic formula फार्मूला एक बार हम लिख देते हैं आपको minus b plus minus under root b square minus 4ac upon 2a यह formula quadratic formula है class 10 से यहां से x की value आएगी जब factorization possible नहीं होता है तो mostly हम इसका formula का यूज करते है that is known as quadratic formula और a क्या होता है x square का coefficient a x का coefficient b और constant term c so b square b square x का coefficient क्या है 2 cos theta और इसका square होगा minus है तो यह होगा 2 cos theta so x is equal to 2 cos theta है क्या है यह minus 2 cos theta लेकिन formula में बार है तो 2 cos theta होगया plus minus under root b square means इसका square so यह होगया 4 cos square theta minus 4 into a into c a है यहां पर 1 और c भी 1 1 और 1 1 अपान 2a 2a means a के value यहां पर 1 है तो 2 so यह आया x is equal to 2 cos theta plus minus under root अब यहां पर 4 है यहां भी 4 है इस 4 को बाहर लेंगे और जब यह 4 बाहर आएगा तो under root के बाहर आता तो वो 2 होगा so 2 into under root cos square theta minus 1 upon 2 अब यह 2 यह 2 और यह 2 कामल लेके cancel होगा x is equal to आएगा cos theta plus minus under root के अंदर minus कामल ले लिए तो यह होगया 1 minus cos square theta cos square theta minus 1 था minus कामल लिया तो यह होगया 1 minus cos पर पर यह था कि cos square theta minus 1 कुछ नहीं होता है लेकिन 1 minus cos square theta होता है sin square theta इसलिए minus कामल लिया अब यह x is equal to है cos theta plus minus under root minus sin square theta इस part को यहाँ पर अब करना है तो आपके पास x equal to आया x is equal to cos theta plus minus under root के अंदर minus है तो i लग जाएगा और यह sin square theta है तो इस square हटेगा under root मेर जाएगा तो आएगा plus minus i into sin theta now taking positive value negative value neglect कर दिए तो taking positive value taking positive value अब आपके पास x is equal to cos theta and plus i sin theta यह आया x की value x equal to cos theta plus i sin तो now see जब starting में question आपके पास था तो यहाँ पर i कहीं ना तो complex number था ही नहीं और इस place salt के तो आपके पास आप आई भी आ गया और जैसे ही आया तो वो question आपका complex number का हो गया यह x की value है now see इन दोरों में relation देखिए इन दोरों को compare कर गये तो कोई भी difference नहीं है x के place पे y आ गया है और theta के place पे 5 तो same pattern हम कोई चाहें तो similarly लिख दें यहाँ पे एक word लिख लेंगे similarly similarly y is equal to cos phi and plus i sin phi यह x और y की important value है और तीन पार्ट हैं और तीनों ही पार्ट में हम इसका use करेंगे x equal to this और y equal to this अब आप जड़ा इसको देखिए जो prove करना है इसमें क्या कर रहे हैं x upon y plus y upon x तो पहले हम x upon y के value find के लेते हैं फिर y upon x के value find करना जाए और बाद में दोनों को add कर लेंगे अब यह x upon y देखिए क्या है x upon y is equal to और x और y के value यहाँ पे है आपके पास है cos theta plus i sin theta upon cos phi और plus i sin phi so x upon y is equal to एक property थी जब हमने आपको polar form बताय था तो वहाँ पे एक बहुत important term बताय था कि अगर दो polar form का division हो तो angle को subtract करते हैं और दो polar form का multiplication हो तो angle को add करते हैं यहाँ पे दो polar form का division है तो angle को subtract करेंगे तो इसको लेखेंगे cos और theta minus phi plus i sin theta minus phi और यह है equation number 1 यह value है x यह value है x upon y की cos theta minus phi और plus i sin theta इसी pattern पे हम find करेंगे y upon x की value अब y upon x देखिए y upon x तो y upon x में क्या है कि जो denominator में था वो numerator में जाएगा और जो numerator में था वो denominator में जाएगा तो यहाँ पे गब theta minus phi था तो वो phi minus theta हो जाएगा यहाँ भी theta minus phi था तो वो phi minus theta हो जाएगा यह गोले डायरेक्ट लिख सकते हैं कोई जरू नहीं कि आप hardline लिखे इसी pattern पे तो वो हो जाएगा cos phi minus theta और plus i sin phi minus theta यह हैं अब यहाँ पे इसको अभी हम equation number 2 नहीं लिखते हैं तो अगर minus कामल लेंगे तो यह होगा theta minus phi minus कामल लिया तो यह होगया theta minus phi यहाँ पे minus कामल लेंगे तो वो यहाँ आजाएगा इसको लिखते हैं minus i sin और theta minus phi अभी भी यह second equation नहीं है is equal to यह bracket नहीं है यह cos minus theta अब एक formula था अभी हमने आप होता है था cos minus theta is equal to cos theta cos में अगर angle negative है तो वो positive बजाता उसके कोई फर्ण नहीं पड़ता है तो यह y upon x is equal to cos minus theta is equal to cos theta यह होगया cos theta minus phi and minus i sin theta minus phi यह है second equation यह आपका second equation है x upon y और y upon x now adding 1 and 2 so adding 1 and 2 adding 1 and 2 adding 1 and 2 x upon i x upon y or plus y upon x is equal to जो अभी square करेंगे तो यह minus i और यह plus i sin का turn cancel हो जाएगा और यह दोनेट सेम टर्म है आपको proof हो जाएगा 2 cos theta minus phi और यह इस question का proof और यह इसका first part है बहुत ही important question बहुत ही selected question है और एक ही चीज बार-बार इसमें आया है वो trigonometry का part था कि cos में अगर angle negative है तो उसका कोई फार में पढ़ता है वो सीधे cos theta हो जाता है cos minus theta is equal to cos theta यह formula है trinometry का तो यह था question का first part अब question में given यही है यह हमने first part suppose यह this is question number 2 and first part अब आपको हम ले रहे है question number 2 and second part जिसमें given part यही है लेकिन proof अले part change जाएंगे I think these steps are clear and this is the result of this question prove that second part is question का so second part है इसका second part x power m prove that x power m into y power m x power m into y power n और plus 1 upon x का power m into y power n is equal to is equal to 2 cos 2 cos और bracket में m theta 2 cos m theta और plus n phi यह question का second part third part इसका इसका है तीन पार्ट का question है so यह यह आपको prove करना है x का power m into y का power m plus this one is equal to 2 cos m theta plus n phi यहां में हम वही काम करेंगे पहले इसकी value find कर लेंगे और फिर इसकी value find कर लेंगे और फिर दोनों को add कर लेंगे so पहले आप इसकी value find करें हम question इसकी value find करें पहले यह है x power m into y power n की value x power y value यहां पर हम लेड़ पकर दिया है value आप पर देख लिए x क्या था cos theta plus i sin theta और y क्या है cos phi plus i sin phi और यहां पर power लगे गा अब यह है cos theta plus i sin theta whole power m into cos phi plus i sin phi whole power n यह power n cos or sin की यह value है अब देखिए यहां इन दोनों में आपको अप्लाई करना है demiver theorem so demiver theorem यह हो गया cos m theta plus i sin m theta और cos n phi plus i sin n phi demiver theorem जो angle था वो पहले आ गया अब एक बार फिर वही जब दो polar form का multiplication होता है then the angles will be added दोनों angles को आप add कर लेंगे तब आपके पास एक final value है x power m into y power n is equal to angle को आइड करेंगे so cos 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 m theta plus n theta cos m theta plus n phi n phi और plus i sin plus i sin m theta plus n phi m theta और plus n phi ये sin के साथ हैंगे लेंगे यहाँ पर जगे कम है ये value यहीं होनी है बट यहाँ पर place कम है इसलिए इसके यहाँ लिखा हुआ है ये value है first time की x power m into y power n अब आप इसकी value find करेंगे इसी के 1 upon की so 1 upon x power m into y power n अब यह है क्या इसको आप ऐसे लिख सकते हैं x का power minus m into y power minus n ये हो सकता है अब देखे जो पहली value आपने find किया ये और ये अब compare करेंगे तो क्या है जहाँ पर m था वहाँ पर minus m आ गया और जहाँ पर n था वहाँ पर minus n आ गया तो उसकी value में भी यही काम कर लिए जहाँ पर m था उसके place माइनस m और जहाँ पर n है उसके place माइनस n तो आपके पास ये वाली equation 1 है ये first equation अब ये आया x इसकी value आएगी means 1 upon x power m into y power n is equal to replace करेंगे m के place minus m और n के place minus n तो cos minus m theta minus n phi और plus i sin minus m theta minus minus n phi इस उकल तो लिख सकते हैं cos cos in the bracket minus common तो m theta और plus n phi यहाँ पर minus का में लिया लेकिन जब यहाँ पर minus का में लेंगे तो यह minus हो जाएगा minus i sin m theta और plus n phi plus n phi तो यह तो यह sin के साथ है sin के साथ जब जब माइनस के अमल है तो sin बाहर आ गया तो sin क्योंकि यह जो freedom है आपको कि एंगिल प्लस हो या माइनस हो यह के वो त्रिंग्रमेट्री में cos और सिक के साथ होता है वो quadrant का rule है वो deep में ट्रिंग्रमेट्री में लेकिन sin में ऐसा नहीं है sin में अगर आप minus कमें लेगे तो इसके पहले sin minus लग जाएगा यह freedom आपको cos और सिक में है अब यहाँ पर minus अब इसको लिख सकते है is equal to cos m theta plus n phi क्यों? क्योंकि cos में minus को value नहीं है minus i sin m theta और plus n phi यह है equation number 2 अब आपके पास दोनों वहरू आगे adding 1 and 2 adding 1 and 2 यह आया x का power m into y power n और plus second one 1 upon x का power m into y power n is equal to 1 और 2 को आप add करेंगे तो sign का जो term है यहाँ पर minus यहाँ पर plus है वो cancel होई आएगा cos वाले दोनों term add होईगे और तो मिलेगा आपको 2 cos m theta और plus n phi और यह proof है second question का second part का तो given part वही था यह भी बहुत अच्छा question है तो इस question के 3 part थे जिसमें हमने 2 part आपको solve कर दिये लेकिन 3 part आपको homework दे रहे हैं आपको खुद की practice के लिए हैं वो का आप खुद करके देखिए का 3 part उसको हम नहीं solve कर रहे हैं mostly जितने rules थे हम आपको बता चुके तीनी चीज़ का use करना है 2 polar form का अगर multiplication है angles will be added दो polar form का division है angles will be subtracted और cost के साथ अगर negative आपको लेना है तो उस negative और positive का कोई मस्तब नहीं है अब आप देखिए 3rd part So 3rd part है 3rd part prove that 3rd part prove that prove that x power m x power m upon y power n or plus y power n upon x power m is equal to 2 cos m theta minus 2 cos m theta minus n 5 ये 3rd part है और ये 3rd part आपको खुद करना है इसको आप खुद करके देखे बहुत ही अच्छा question है क्यों ये बस इतना याद रखिए जो rules हमने आपको बताए हैं वो याद रखेगा तो ये question number 2 था और इसकी एक ही question में आपको 3 part मिले बहुत ही अच्छे question थे अब हम 3rd question ले रहे है question number 3 3rd question है if alpha and beta are if alpha and beta are cube root of unity cube root of unity prove that prove that alpha power 4 plus beta power 4 plus alpha power minus 1 into beta power minus 1 is equal to 0 ये question है question बहुत ही आसान है बहुत ही कामन सा question है आपके पास जितने भी reference book है उन सब ये question दिया है तो omega पे बेस question है q root of unity मत्तब omega पे बेस question है और छोटा सा question बहुत अच्छा question है लेकिन बहुत कठीन question नहीं है तो जितने भी question आपको question के बिन second में हम question लिए ऐसे third में लेंगे fourth में लेंगे तो जितने भी question करेंगे उसमें कुछ question तो रहा लेंगे standard लेंगे लेकिन थोड़ा कुछ question एक दो question आसान भी लेंगे important रहेगा बट आसान रहेगा ये question भी है important question है लेकिन आसान question है तो इसमें given है alpha and beta are q root of unity complex ये एक तर्म यहाँ पे चलिए alpha and beta are complex q root complex q root alpha and beta are complex q root of unity तो जब आपने q root of unity prove किया था तो अगर नहीं किया है तो नीचे description में उसका link है आप q root of unity वाले जो पार्ट है उसका आप revise के लिएजे फिर आईए वो था omega and omega square q root of unity के तीन values होते हैं 1, omega और omega square तो जिसमें 1 तो real number हो गया omega and omega square with complex q roots तो अगर alpha and beta complex q root है तो एक omega ले लेंगे दूसरे को omega square यहाँ पर लिखेंगे let alpha is equal to omega alpha and beta is equal to omega square and beta is equal to omega square किसी भी एक को आप change भी कर सकते हैं तो किसी भी एक को आप alpha ले लिए और दूसरे को किसी भी एक को आप omega ले लिए और दूसरे को omega square अब question देखिए LHS LHS equal to alpha power 4 मतलब omega power 4 plus beta power 4 beta को है लो है तो omega power 8 plus 1 upon alpha into beta omega power 4 can be written as omega cube into omega plus omega power 8 will be omega power 6 into omega और plus 1 upon omega into omega square ऐसा क्यों किया है ओमेगा जो हम उन्हें आपको omega बताया था कुई root up into उसमें 2-3 question मिलिया था हमेशा omega को अगर possible हो तो उसका जो power है वो 3 के multiple में होना चाहिए जब उसका power 3 के multiple में होगा तो उसकी value 1 हो जाती है इसलिए ऐसा करते हैं अब omega cube के value 1 omega power 6 के value 1 तो यह हो गया omega cube equal to 1 तो यह आया ओमेगा तो यहां पर लिख देते हैं omega cube equal to 1 और omega power 6 also 1 तो 1 into omega omega plus यहां पर power 8 था तो omega power 6 यह omega square होगा omega power 6 into omega square अब omega power 6 के value 1 तो plus omega square plus omega square and plus 1 upon omega into omega square means omega cube omega cube this equal to omega plus omega square plus 1 यह क्यों कि omega cube की value 1 होती है अब आपके पास है 1 plus omega plus omega square तो omega की property थी कि 1 plus omega plus omega square is equal to 0 तो इसकी value आ गई 0 और यह is equal to है RHS तो यह था question number question number 3 था बहुत ही अच्छा question था लोगर बहुत ही छोटा सा question था अब एक question और लीजिए हम एक और question ले रहे हैं इसको इससे बहुत सिंपल सा question ले रहे हैं अब question देखे हैं find real values of question number 4 find real values of x and y satisfying x power 4 plus 2xi minus 3x square plus i y is equal to 3 minus 5i और plus 1 plus 2i y question एक बार फिसे रिपेट कर ले हैं x का power 4 plus 2xi minus 3x square plus i y is equal to 3 minus 5i plus 1 plus 2i y so find out the real values of x and y बहुत ही सिंपल बहुत common question होते हैं और बहुत अच्छे question होते हैं इस ताइप पे और भी question हम नेक्स पार्ट पे लेंगे अब देखे इसको इसमें क्या करना है LHS और RHS में real और imaginary part को पहले आप एक साथ लिखें तो real और imaginary part अगर आप एक साथ लिखते हैं तो x का power 4 minus 3x square एक bracket में आएगा x का power 4 minus 3x square ये एक bracket में आया और imaginary part अगर एक साथ लिखते हैं तो plus आएगा plus i into यहां का 2x और यहां का minus y तो real part साथ x का power 4 minus 3x square और imaginary part आपने i कामल लिया तो यहां पर 2x और यह माइनस i यही काम इथर भी करिए आप इसका real part है 3 और यहां पर real part है 1 तो 3 plus 1 और imaginary part में अगर plus i कामल लेंगे तो यहां एगा 2i 2i और minus 5 यह आपका real part और imaginary part है अब क्या है comparing comparing real and imaginary part comparing real and imaginary part इसका real part यह है और इसका real part यह है तो x का power 4 minus 3x square is equal to 4 so x का power 4 minus 3x square minus 4 equal to 0 यह first equation real part से और imaginary part यह है 2x minus y is equal to 2y minus 5 यह second equation first or second equation आया अब किसी अब इस first equation को solve करना आप कितना है first equation को solve करना है इससे x की value find करनी है और जो भी x की value आएगी उसको second value second equation report करके y को इससे इससे इतना काम करना है लेकिन फिर भी हम solve कर दे रहे हैं आप देखे इसको so first equation x का power 4 minus 3x square minus 4 equal to 0 by splitting the milli term इसका factor बहुत है simple सा है so x का power 4 minus 4x square plus x square minus 4 equal to 0 x square यहाँ पे common तो आएगा x square minus 4 और plus 1 common तो x square minus 4 equal to 0 एक bracket में आपको मिलेगा x square minus 4 और दूसरे bracket मिलेगा x square plus 1 is equal to 0 यह दो bracket मिले आप जास second bracket देखे है let x square plus 1 is equal to 0 तो x square equal to minus 1 means x equal to under root minus 1 और यह है not real not real value इसको आपको neglect कर देना है क्यों क्योंकि question मिले रखा है find the real values so real values means real values of x अब इस बेके से पास बल लाही है क्योंकि इससे not real value मिल लाही है तो इसको देखेंगे let x square minus 4 equal to 0 तो x square is equal to 4 और x is equal to plus minus 2 x equal to plus minus 2 तो x की दो value मिली plus 2 और minus 2 और इन दोनों को यहाँ पे हम रखेंगे अब question की भी कोई question की भी कोई खास जरूत नहीं है या question रहने है तो यहाँ पे रख कर जेते हैं अब यह है let let x is equal to 2 from second from second x equal to 2 आप यहाँ रखेंगे तो 2 to 4 minus y is equal to यहाँ पे 4 minus y equal to 2i minus 5 equal to 2i minus 5 5 विज़र ले आईए तो 4 plus 5 9 is equal to 3y and y is equal to 3 तो एक answer मिला तो if x is equal to 2 y is equal to 3 calculation आप देखते रहें तो if x equal to 2 and y equal to 3 x equal to 2 यहाँ रखा तो 4 minus y is equal to 2i minus 5 minus 5 विज़र आए तो 4 and 5 9 2i minus y 3y y equal to 3 now second value x equal to minus 2 so if x equal to minus 2 if x equal to minus 2 from second value find करिए from second equation x equal to minus 2 तो अगर minus 2 लेंगे तो यहाँ पे जाएगा minus 4 minus 4 minus y is equal to 2y minus 5 minus 4 अब minus 4 है तो minus 4 उधर जाके minus 9 जाएगा तो यह होगा minus y minus 2y is equal to minus y यह minus 4 so minus y minus 2y is equal to minus 5 or plus 4 so minus 3y is equal to minus 1 so 3y is equal to 1 or y is equal to 1 upon 3 so दूसरा answer अब यहाँ लिख देते हैं so so if if x equal to minus 2 then y is equal to 1 upon 3 यह second solution तो इस तरह से था find out the value of x इसके और भी अच्छे अच्छे question है तो आज का हमारा वीडियो हम यह खतम करते हैं यह part 9 था question kevin 2 इसमें हमने आपको कुछ question साल किये और बहुत ही अच्छे बहुत important question अब question kevin 3rd और question kevin 4th दो वीडियो आपको और मिलेगा complex number में इससे पहले भी हम लाता किसी भी chapter से खास करके टिकना मेंटरी complex number या कोई भी chapter हो उन questions में, उन chapters में question की कोई limit नहीं होती है unlimited question आप चाहें तो 100 वीडियो एक ही chapter के बन जाएंगे लेकिन फिर भी एक limit है तो हम complex number को 2 वीडियो और बनाके complex number को खतम करेंगे तो यह था question के वीडियो के second फिर एक third भी आएगा और fourth भी आएगा उसमें भी हम आखो बहुत अच्छे-च्छे question हम आखो solve करेंगे next two videos में तो उसको भी देखना मत भूलिएगा एक बाद फिर reminder आपके लिए कि अगर आपने concept ने revise किया है तो part 1 से लेके part 7 तक आप वीडियो देख दा लिए और सारे concept एक बाद फिर revise करिए so यह था question के वीडिन 2 और part 9 thank you